हरियाणा विधानसभा चुनाव के बीच कांग्रेस विधायक राव दान सिंह के खिलाफ प्रवर्तन निदेशालय ने बड़ी कार्रवाई की है। महेंद्रगढ़ से विधायक राव दान सिंह की करीब 44 करोड़ रुपए की संपत्ति को ED ने कुर्क कर लिया है। यह संपत्ति मेसर्स सन सिटी प्रोजेक्ट प्राइवेट लिमिटेड और ILD ग्रुप से जुड़ी है, जो राव दान सिंह और उनके परिवार से संबंध रखती है। ED के अनुसार ये कंपनियां फाइनेंशियल हेराफेरी में लिप्त थी। कुर्क की गई संपत्तियों में राजस्थान के जयपुर, हरियाणा के रेवाड़ी और दिल्ली में स्थित कई फ्लैट और जमीनें शामिल हैं। यह कार्रवाई तब सामने आई जब ED ने जुलाई 2024 में राव दान सिंह, उनके बेटे अक्षत राव और उनसे जुड़ी कंपनियों पर छापेमारी की थी। यह छापे दिल्ली, गुरुग्राम, महेंद्रगढ़ और जमशेदपुर में 16 ठिकानों पर मारे गए थे। छापेमारी के दौरान एक दशमलव चार दो करोड़ रुपए की नकदी, बत्तीस अघोषित फ्लैट और महत्वपूर्ण दस्तावेज जब्त किए गए थे। जांच में बड़े पैमाने पर वित्तीय अनियमितताएं पाई गई। इसके बाद ED ने संपत्तियों को कुर्क करने की कार्रवाई की है। Rao Dan Singh का नाम मेसर्स एलाइड स्ट्रिप्स लिमिटेड से जुड़े एक बड़े बैंक घोटाले में भी आया है। यह घोटाला करीब तेरह सौ बयानवे करोड़ रुपए का है, जिसमें कंपनी पर बैंकों से लिया गया लोन न चुकाने का आरोप है। इसके अलावा उनका परिवार आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी घोटाले से भी जुड़ा रहा है। हालांकि राव दान सिंह ने इन आरोपों को खारिज किया है और दावा किया कि उनका और उनके परिवार का इस घोटाले से कोई लेना देना नहीं है। ED के इस कदम ने राव दान सिंह और कांग्रेस पार्टी के लिए चुनावी मौसम में एक बड़ा झटका दिया है। यह कार्रवाई ऐसे समय पर आई है जब हरियाणा में विधानसभा चुनाव का माहौल गर्म है और राजनीतिक दल एक दूसरे पर तीखे आरोप प्रत्यारोप कर रहे हैं। Rao Dan Singh का कांग्रेस पार्टी के अंदर प्रभावशाली कद रहा है और उनका नाम हरियाणा के अमीर नेताओं में शुमार किया जाता है। चुनाव के समय दिए गए हलफनामे के अनुसार उनकी संपत्ति की कुल कीमत सात दशमलव पांच तीन करोड़ रुपए बताई गई थी। Rao Dan Singh की संपत्तियों की कुर्की से हरियाणा की राजनीति में हलचल मच गई है। इस घटनाक्रम का प्रभाव चुनाव परिणामों पर पड़ सकता है, विशेष रूप से महेंद्रगढ़ और उसके आसपास के क्षेत्रों में। कांग्रेस के लिए यह मामला चुनाव के बीच में एक बड़े विवाद के रूप में सामने आया है, जबकि विपक्षी दल इसे कांग्रेस पर हमला करने के लिए एक अवसर के रूप में देख रहे हैं।